एक अमीर व्यापारी अविनाश मल्होत्रा को अपनी पत्नी संजना की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। सभी सबूत उसके अपराध की ओर इशारा करते हैं, लेकिन अविनाश खुद अनिश्चित है कि क्या उसने सचमुच उसे मार डाला। अपराधबोध से ग्रस्त और व्याकुल अविनाश निश्चित सजा से बचने के लिए अपने दोस्त और वकील रोहित से मदद मांगता है। लेकिन अविनाश को नहीं पता कि वह जिस मुसीबत से निकलने की कोशिश कर रहा है, उससे भी बड़ी मुसीबत में फंसने वाला है। कथानक संपादन करना अविनाश और संजना का वैवाहिक जीवन तब खराब हो जाता है जब उसे पता चलता है कि वह उससे छोटी छोटी बातों पर भी झूठ बोल रही है। भले ही कोई ठोस सबूत नहीं है, लेकिन उसे यकीन है कि संजना उसे धोखा दे रही है। उसके प्रति उसका रवैया बदल जाता है, जो उसके दोस्तों के लिए चिंता का कारण बन जाता है। वे उससे समझदारी भरी बातें करने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन संजना के प्रति उसका गुस्सा बढ़ जाता है। हालात तब खराब हो जाते हैं जब अविनाश एक पार्टी में संजना के साथ दुर्व्यवहार करता है और उसे शर्मिंदा करता है। संजना अपने घर वापस चली जाती है और अविनाश उसका पीछा करता है। अगले दिन अविनाश को पता चला कि उसने संजना को उसके चाचा के सामने बेरहमी से मार डाला। अदालत में मुकदमा चलता है और उसे उम्र कैद की सजा हो जाती है। अपने अपराध से संतुष्ट न होकर वह अपने वकील और दोस्त रोहित से मदद मांगता है। अविनाश ने रोहित को भागने में मदद करने के बदले में उसे अपनी संपत्ति की पावर ऑफ अटॉर्नी देने का वादा किया। रोहित उसे भागने में मदद करता है, लेकिन पैसे लेकर भाग जाता है और उसे मृत अवस्था में छोड़कर उसकी पीठ में छुरा घोंप देता है। अविनाश को उसकी दोस्त सोनिया ने बचा लिया और सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए उसका पालन पोषण किया। रोहित से बदला लेने के लिए अविनाश ने मलेशिया में उसका ठिकाना तय कर लिया। हालांकि वह संजना को स्वस्थ और जीवित रोहित के साथ रहते हुए देखकर दंग रह जाता है। वह भी संकुचित हो जाता है और संजना के चाचा से भिड़ जाता है।
जो पुष्टि करता है कि संजना का रोहित के साथ संबंध था और उसने अविनाश को अपने जीवन से निकालने में दोनों की मदद की थी। क्रोधित अविनाश ने संजना के चाचा को मार डाला और बदला लेने के लिए निकल पड़ा। सबसे पहले वह उसका सामना करता है, उसके दिल में डर और घबराहट पैदा करता है। वह उसके बारे में रोहित को बताती है, जिसे संदेह होता है और सोचता है कि संजना इसे खो रही है। जब संजना को इस बात का एहसास हुआ तो उसने उससे झगड़ा किया। बाद में अविनाश उनके बीच दरार पैदा करता है और उन्हें उन्हीं के सिक्कों से भुगतान करता है। इस सारे नाटक से अनजान एक इंस्पेक्टर को अविनाश को खोजने के लिए भेजा जाता है, जिसे अभी भी लापता माना जाता है। इंस्पेक्टर भी निशान का अनुसरण करते हुए मलेशिया पहुंच जाता है। इधर रोहित गलती से अविनाश के पास चला जाता है और उसे एहसास होता है कि संजना सही थी। संजना ब्रेकअप की कगार पर है और रोहित को डर है कि कहीं वह राज न खोल दे। रोहित और संजना एक पार्टी में शामिल होते हैं, जहां वह लगभग राज उगल ही देती है। उनका टकराव होता है और वे घर जाने के लिए मजबूर हो जाते हैं, जैसा कि अविनाश के साथ हुआ था। वे पार्किंग स्थल में जाते हैं, जहां अविनाश धैर्यपूर्वक उनका इंतजार कर रहा है। अविनाश ने संजना को बेहोश कर दिया और रोहित को मार डाला। अगले दिन संजना को होश आता है और पता चलता है कि उसे रोहित की हत्या के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। परिस्थितियों के आधार पर संजना को दोषी पाया गया और उसे आजीवन कारावास दिया गया। इंस्पेक्टर, जिसने अब तक सारी कहानी तैयार कर ली है, उससे उसकी कोठरी में मिलता है और उसकी दुर्दशा पर अपनी संतुष्टि व्यक्त करता है। अविनाश भी आखिरी बार उससे मिलता है, जिसके बाद वह सोनिया से मिलता है। ये संकेत देता है कि वह उसके साथ अपना जीवन नए सिरे से शुरू करेगा।